Hello friends, today we will discuss about fetal skull. Let's have introduction. Fetal skull जो होता है वो ओवाइड शेप में होता है और at the time of term मतलब है स्केलेटन सिस्टम होता है बेबी का, उसमें सबसे बड़ा जो रेशियो होता है, सबसे बड़ा हेड होता है। स्कल को हम तीन पार्ट में डिवाइड करते हैं। पहला होता है वॉल्ट। जो वॉल्ट होता है वो ब्रेन को कंसिस्ट करता है। इसमें कितने बोन्स होते हैं? फाइव बोन्स होते हैं। दो फ्रंटल बोन होते हैं आगे के साइड में, दो फ्रंटल बोन्स होते हैं, दो पैराइटल बोन्स होते हैं इस साइड और इस साइड होते हैं, और पीछे के साइड में एक ऑक्सीपिटल बोन होता है। इसको sutures होते हैं जो बीच में, और ये इनको यूनाइट करते हैं। दूसरा होता है बेस। अब हम बात करेंगे बेस के बारे में। जो ब्रेन के नीचे एक बेस प्रोवाइड करता है उसको हम कहते हैं बेस। इसमें एक होता है स्फेनॉइड होता है, दो टेम्पोरल्स होते हैं, एक एथमॉइड होता है और कुछ पार्ट ऑक्सीपिटल के भी होते हैं। ये एक साथ फ्यूज्ड होते हैं और ये ब्रेन का बेस क्रिएट करते हैं। और इनके बेस में एक ओपनिंग होता है, उसको हम कहते हैं फोरामेन मैग्नम, जिसके थ्रू स्पाइनल कॉर्ड वहाँ से निकल के बॉडी में वर्टेब्रा में आता है। और तीसरा होता है पार्ट फेस। इसको ये फोर्टीन बोन से मिलकर बना होता है। हम देखते हैं यहाँ पे फेशियल बोन से होते हैं। एक वोमर होगा, दो जाइगोमेटिक होंगे, दो पैलेटाइन बोन होंगे, नेजल बोन होता है, लैक्रिमल बोन होता है, इन्फीरियर नेजल कॉन्का होता है, मैक्सिला होता है, मैंडिबल होता है। ये फोर्टीन बोन्स होते हैं। अब हम देखते हैं बोन ऑफ fetal skull. कौन कौन सी स्कल में बोन होते हैं फीटस के? दो फ्रंटल होते हैं, दो पैराइटल होते हैं, दो टेम्पोरल बोन होते हैं और एक ऑक्सीपिटल बोन होता है। ये हो गया टेम्पोरल बोन, ये हो गया फ्रंटल बोन, ये हो गया पैराइटल बोन और ये पीछे हो गया ऑक्सीपिटल बोन। अब हम sutures के बारे में देखेंगे। Sutures, the area where two skull bone join together, जहाँ पे दो स्कल के बोन ज्वाइन होते हैं उसको हम कहते हैं सूचर। और चार सूचर होते हैं। पहला होता है फ्रंटल सूचर, आगे के जो दो फ्रंटल बोन होते हैं उनके बीच में होता है। फिर आता है sagittal suture between two parietal bone, फिर आता है कोरोनल सूचर और फिर आता है लैम्बॉइड सूचर। ये होता है फ्रंटल सूचर, ये होता है कोरोनल सूचर, ये होता है सजाइटल सूचर और ये होता है लैम्बॉइड सूचर। Fontanelles क्या होता है? The area where two or more suture join is called fontanelle. जहाँ पे दो से ज़्यादा सूचर ज्वाइंट होते हैं वहाँ पे हम फॉन्टनल्स कहते हैं। तो ऐसे तो सिक्स फॉन्टनल्स होते हैं, बट दो उसमें से ऑब्स्टेट्रिकल यूज के होते हैं। एंटीरियर फॉन्टनल, ये सबसे बड़ा फॉन्टनल होता है, और एक होता है पोस्टीरियर फॉन्टनल। एंटीरियर फॉन्टनल को ब्रेगमा बोलते हैं और पोस्टीरियर फॉन्टनल को लैम्डा भी बोलते हैं। सबसे बड़ा होता है एंटीरियर फॉन्टनल। ये सजाइटल, फ्रंटल और कोरोनल सूचर के जंक्शन पे होता है। ये डायमंड शेप में होता है, 2.5 सेंटीमीटर लॉन्ग होता है, 1.5 सेंटीमीटर वाइड होता है। यहाँ पे सेरिब्रल वेसल्स के पल्स को भी फील किया जा सकता है और ये 80 मंथ की एज पर क्लोज हो जाता है। पोस्टीरियर फॉन्टनल के बारे में हम जानते हैं थोड़ा सा। ये सजाइटल सूचर के और लैम्बॉइड सूचर के जंक्शन पे मिलता है। ये ट्रायंगुलर शेप में होता है। इसका मेजर जो होता है 1.2 इंटू 1.2 सेंटीमीटर होता है। एंटीरियर फॉन्टनल से छोटा होता है और ये सिक्स वीक पर क्लोज हो जाता है। ये होता है एंटीरियर फॉन्टनल, ये होता है पोस्टीरियर फॉन्टनल। अब हम देखेंगे diameter of fetal skull.
Fetal skull को चार transverse diameter में बांटा गया है और सिक्स anterioposterior diameter में हम इसको देखते हैं। Transverse diameter में जो होता है बाई मास्टॉइड डायमीटर होता है, बाई टेम्पोरल diameter होता है, सुपर सबपैराइटल diameter होता है, बाई पैराइटल diameter होता है। अब हम देखेंगे transverse diameter को one by one. Bimastoid diameter होता है जो मास्टॉइड प्रोसेस से जो कान के पीछे होता है, हमारी जो एमिनेंस टाइप का एक स्वेलिंग जैसा स्ट्रक्चर होता है, वहाँ से लेके जो दूसरे साइड के कान के पीछे का स्ट्रक्चर होता है वहाँ के जो डायमीटर होता है उसको हम बाई मास्टॉइड बोलते हैं। इसे हम डायग्राम में नहीं दिखा सकते हैं। बाई टेम्पोरल diameter, ये हो गया बाई टेम्पोरल diameter. ये हम आपको बताते चले, ये पीछे का साइड है और ये आगे का साइड है, तो ये होता है बाई टेम्पोरल diameter हो जाता है। फिर सुपर सबपैराइटल diameter होता है। सुपर सबपैराइटल diameter ऐसे हल्का सा ऑब्लिकली होता है। और बाई पैराइटल diameter जो होता है, जो पैराइटल bone में एमिनेंसेस होते हैं वहाँ से लेके एक साइड से दूसरे साइड में होता है। एमिनेंस बोले तो जो सबसे उठा हुआ स्ट्रक्चर होता है उसको हम बात करते हैं। अब हम देखेंगे बाई मास्टॉइड diameter जो होता है, जो हमारे कान के पीछे मास्टॉइड प्रोसेस होता है, उस एक साइड से दूसरे साइड तक जो डायमीटर होता है सेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होता है। बाई टेम्पोरल diameter जो होता है एट सेंटीमीटर होता है। और सुपर सब पैराइटल diameter जो होता है एट पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होता है। और जो बाई पैराइटल diameter होता है नाइन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर होता है। अब हम बात करेंगे anterioposterior diameter के बारे में। पहले तो हम जान लेते हैं कि ये ऑक्सीपिटल bone है, ये ऑक्सीपिटल bone का ये मेन एरिया है और इसको थोड़ा सब हम ऑक्सीपिटो रीजन कहते हैं, ठीक। अब हम यहाँ से देखेंगे सब ऑक्सीपिटो ब्रेगमेटिक, ये ब्रेगमा होता है और ये लैम्डा होता है। हम पहले ही बता चुके हैं एंटीरियर फॉन्टानल को ब्रेगमा भी बोलते हैं और जो पोस्टीरियर फॉन्टानल्स होता है उसको हम लैम्डा भी बोलते हैं। तो अब हम देखेंगे सब ऑक्सीपिटो ब्रेगमेटिक, तो यहाँ से लेके जो ये डिस्टेंस हो जाएगी इसको हम कहेंगे सब ऑक्सीपिटो ब्रेगमेटिक, ये होता है नाइन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर। फिर आता है सब ऑक्सीपिटो फ्रंटल, यही इसी पॉइंट से लेके हम फ्रंटल तक जानते हैं, यहाँ तक, इसको हम कहते हैं सब ऑक्सीपिटो फ्रंटल, ये होता है टेन सेंटीमीटर का। ऑक्सीपिटो फ्रंटल, ये हो गया ऑक्सीपिट रीजन और ये हो गया फ्रंटल रीजन। तो हम ये जो सीधा सीधा डिस्टेंस लेंगे इसको कहते हैं हम ऑक्सीपिटो फ्रंटल, ये होता है इलेवन पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, ये ग्लैबेला से पीछे ऑक्सीपिट रीजन तक। फिर मेंटो वर्टिकल, मेंटो वर्टिकल होता है यहाँ नीचे जॉ लाइन से लेके चिन से ऊपर वर्टेक्स तक जो डिस्टेंस होता है, ये 14 सेंटीमीटर का डायमीटर होता है इसका, हम इसको कहते हैं मेंटो वर्टिकल। अब आता है सब मेंटो वर्टिकल, हम इस पॉइंट से लेंगे और यहाँ से लेके हम वर्टेक्स तक जाएंगे, इसको हम कहेंगे सब मेंटो वर्टिकल। फिर आता है सब मेंटो ब्रेगमेटिक, हम इसी सब पार्ट से लेके ब्रेगमा तक जाएंगे, इसको हम कहेंगे सब मेंटो ब्रेगमेटिक। ये हो गया सारे जितने भी डायमीटर्स होते हैं एंटीरियर पोस्टीरियर में, इनके बारे में हमने जान लिया, इनका डिस्टेंस जान लिया। एक बार फिर से हम इसके मेजरमेंट के बारे में बात करते हैं। सब ऑक्सीपिटो ब्रेगमेटिक होता है nine point five centimetre, sub occipito frontal होता है टेन सेंटीमीटर, ऑक्सीपिटो फ्रंटल होता है eleven point five centimetre, mento vertical होता है फोर्टीन सेंटीमीटर, सब मेंटो वर्टिकल होता है eleven point five centimetre, sub mento bregmatic होता है nine point five centimetre. Thank you.